जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम करंट अफेयर्स का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। टॉपिक का नाम है खेल पुरस्कार। तो दोस्तों, पिछले एक साल में जितने भी कप, ट्रॉफी, टूर्नामेंट, लीग और चैंपियनशिप संपन्न हुई हैं, इन सभी को हम बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, हम देखेंगे कि इनका आयोजन कहाँ पर किया गया, जीता किसने है और जो प्रमुख रिकॉर्ड बने हैं, मतलब कंप्लीट जितने भी फैक्ट बन सकते हैं एग्जाम में, उन सभी को डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए दोस्तों, शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का खिताब किसने जीता? आप लोग जानते होंगे इसका आंसर। तो ICC T twenty world cup 2024 का खिताब जो है ये अपने प्यारे देश भारत ने जीत लिया है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम बात करें डिटेल की तो देखिए, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता किसने है? तो अपने देश भारत ने इसको जीता है। ठीक है, और भारत की तरफ से कप्तानी किसने करी? तो कप्तानी करी रोहित शर्मा ने। उपविजेता रहा है साउथ अफ्रीका। ठीक है, साउथ अफ्रीका की कप्तानी करी एडन मार्करम ने। ठीक है, और भारत ने साउथ अफ्रीका को सात रन से हराया है ये वर्ल्ड कप। ठीक है, नौवां संस्करण अभी खेला गया और इसका आयोजन किया गया था यूएसए और वेस्ट इंडीज़ दोनों देशों में संयुक्त रूप से। और ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी वर्ल्ड कप की मेज़बानी यूएसए ने करी है। और इसमें प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब दिया गया जसप्रीत बुमराह को, और फाइनल का मैन ऑफ द मैच दिया गया था विराट कोहली के लिए। ठीक है, सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए हैं? तो रहमानुल्लाह गुरबाज ने, अफगानिस्तान के हैं, इनने सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं। ठीक है, हम बात करें ब्रिक्स गेम 2024 में भारत को पदक तालिका में कौन सा स्थान मिला है? ब्रिक्स गेम्स 2024, इसकी मेडल टैली में अपना देश भारत आठवें स्थान पर रहा है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए ब्रिक्स गेम की बात करें तो ब्रिक्स गेम ब्रिक्स ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ब्रिक्स गेम का आयोजन किया जाता है। ठीक है, और इन गेम्स में दुनिया भर के देश हिस्सा लेते हैं। आयोजन कहाँ पर किया गया? तो रसिया के कजान में आयोजन किया गया है। देखिए, इसकी मेज़बानी एक वर्ष के लिए ब्रिक्स संघ की अध्यक्षता करने वाले देश को दी जाती है। तो अभी ब्रिक्स की अध्यक्षता कौन कर रहा है इस साल? तो ब्रिक्स की अध्यक्षता कर रहा है रूस। तो इन गेम्स का जो मेज़बान है ये रूस देश को ही बनाया गया। क्लियर, आप लोग समझ गए होंगे। ऑफिशियल संस्करण एडिशन की बात करें, आधिकारिक संस्करण की बात करें तो आधिकारिक इसका पहला संस्करण है। वैसे तो छठवां सातवां संस्करण है, लेकिन ऑफिशियल कौन सा है? तो पहला है। ठीक है, मेडल टैली में सबसे ज़्यादा पदक तो रसिया ही ने जीते हैं, कितने? 509। बेलारूस ने जो है दूसरे स्थान पर है दो सौ सैंतालीस पदकों के साथ। चाइना बासठ पदकों के साथ तीसरे स्थान पर है। भारत जो है टोटल उनतीस पदक जीता है भारत, और उनतीस पदकों के साथ भारत इस मेडल टैली में आठवें स्थान पर है। Next, world league of fighters के लिए गोल्डन टिकट जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं?
करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों सूर्य सागर। तो सूर्य सागर कौन है? एक भारतीय थाई फाइटर हैं, ठीक है, और ये वर्ल्ड लीग फाइटर्स के लिए गोल्डन टिकट हासिल करने वाले पहले भारतीय बने हैं। नेक्स्ट है, आईपीएल 2024 का खिताब किस टीम ने जीता? तो आईपीएल का खिताब जीता है कोलकाता नाइट राइडर ने। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और हराया किसको है? तो हराया है सनराइजर्स हैदराबाद के लिए, ठीक है, आठ विकेट से हराया है। हम डिटेल की बात कर लेते हैं क्योंकि आईपीएल महत्वपूर्ण है। जीता है केकेआर ने, हराया है सनराइजर हैदराबाद को। सत्रहवां संस्करण खेला गया और आयोजन किया गया था भारत में, ठीक है। इसमें ऑरेंज कैप का खिताब जो है विराट कोहली को दिया गया, इनने सात सौ इकतालीस रन बनाए थे। पर्पल कैप का खिताब दिया गया हर्षल पटेल को, इनने चौबीस विकेट लिए थे पूरे आईपीएल में। और most valuable player of the season Sunil Narine को चुना गया और game changer of the season दिया गया था सुनील नरेन के लिए और emerging player of the season दिया गया था नीतीश रेड्डी के लिए, ठीक है। तो आईपीएल से भी एक कंप्लीट फैक्ट याद रखना है। इसी क्रम में होता है डब्ल्यूपीएल यानी कि वुमेन्स प्रीमियर लीग, और वुमेन्स प्रीमियर लीग 2024 का जो खिताब है ना, ये जीता है आरसीबी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने, ठीक है। किसको हराया? दिल्ली कैपिटल को, और आठ विकेट से हराया। डिटेल की बात करें तो आईपीएल का आयोजन भारत के दो शहरों बेंगलुरु और नई दिल्ली में किया गया। दूसरा संस्करण खेला गया, जीता है आरसीबी ने। आरसीबी की कप्तानी करी स्मृति मंधाना ने। उपविजेता रहा है दिल्ली कैपिटल, इसकी कप्तानी करी मेग लैनिंग ने। टोटल पांच टीमें खेली हैं डब्ल्यूपीएल और इसमें ऑरेंज कैप का जो खिताब है ये एलिस पेरी ने जीता। पर्पल कैप का खिताब जीता है श्रेयंका पाटिल ने और most valuable player of the tournament दिया गया था दीप्ति शर्मा के लिए। तो ये कंप्लीट फैक्ट याद रखना है। बताइए, मार्च 2024 को संपन्न लीजेंड्स क्रिकेट लीग 2024 का खिताब किसने जीता? लीजेंड्स क्रिकेट लीग की यदि हम बात करें तो ये क्या है, जो क्रिकेटर रिटायर्ड हो जाते हैं ना, उनका ये टूर्नामेंट होता है, ठीक है। तो ये खिताब जीत लिया है राजस्थान किंग्स ने। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लीजेंड क्रिकेट लीग ट्रॉफी 2024 के फाइनल मुकाबले में राजस्थान किंग्स ने न्यूयॉर्क सुपरस्टार स्ट्राइकर्स को 20 रन से हराकर ये खिताब जीत लिया है, ठीक है। और हम बात करें आयोजन कहाँ पर किया गया, तो श्रीलंका के पल पल्लेकेले इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में आयोजन किया गया। टोटल सात टीमों ने हिस्सा लिया। और हम बात करें जीता है राजस्थान किंग्स ने, किसको हराया है? न्यूयॉर्क सुपरस्टार स्ट्राइकर्स को। प्लेयर ऑफ द मैच दिया गया फाइनल का एशले नर्स को। और सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं किसने? चैडविक वाल्टन ने। सबसे ज़्यादा विकेट लिए हैं क्रूस मोफू ने।
नेक्स्ट है ICC under 19 men's cricket world cup 2024 की विजेता टीम का नाम बताइए। तो under 19 men's cricket world cup ये किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने जीता, ठीक है। और हम बात करें कि हराया किसको, तो हराया अपने देश भारत को, ठीक है। आयोजन कहाँ पर किया गया था? दक्षिण अफ्रीका में आयोजन किया गया था। Player of the tournament Kwena Maphaka को दिया गया। टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं भारत के उदय सहारन ने। टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा विकेट लिए हैं दक्षिण अफ्रीका के क्वेना मफाका ने, ठीक है। और क्वेना मफाका, मफाका को ही क्या दिया गया था? प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट या फिर प्लेयर ऑफ द सीरीज दिया गया, ठीक है। ये दक्षिण अफ्रीका के क्रिकेटर हैं। दोस्तों यदि आप इसी प्रकार से बिल्कुल डिटेल में करंट अफेयर्स को पढ़ना चाहते हैं, करंट अफेयर्स के हर टॉपिक को पढ़ना चाहते हैं, तो हमारी करंट अफेयर्स की टॉपिक वाइज और monthly wise update e book launch हो गई है। इस ई बुक के अंदर आपको जिस प्रकार से हम यहाँ पर स्पोर्ट अवार्ड को पढ़ रहे हैं, इसी प्रकार से सारे टॉपिक मिल जाएंगे और इसके अलावा मंथली करंट अफेयर्स भी मिल जाएगा बिल्कुल डिटेल में। टोटल 5000 से ज़्यादा क्वेश्चन आपको हमारी इस ई बुक में मिल जाएंगे। इसी क्रम में हमारी Static GK की रामबाण ई बुक लॉन्च हो गई है, साइंस की ई बुक लॉन्च हो गई है। इन सभी ई बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो फटाफट से परचेस कर लीजिए। बताइए, पुरुषों की बैडमिंटन प्रतियोगिता थॉमस कप 2024 का खिताब किसने जीता? थॉमस कप 2024 का खिताब जीत लिया है चाइना ने। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए थॉमस कप क्या है, तो पुरुषों की बैडमिंटन प्रतियोगिता को हम थॉमस कप कहते हैं। और इसी प्रकार से दोस्तों जो महिलाओं की बैडमिंटन प्रतियोगिता होती है इसको उबेर कप कहते हैं। तो थॉमस कप पुरुषों की बैडमिंटन प्रतियोगिता है और उबेर कप महिलाओं की बैडमिंटन प्रतियोगिता है। थॉमस कप और उबेर कप दोनों का आयोजन चाइना में किया गया। थॉमस कप का आयोजन, अ, जो है तैंतीसवां संस्करण संपन्न हुआ है और थॉमस कप जीता चाइना ने है। और उबेर कप जो कि महिलाओं का होता है इसका तीसवां संस्करण संपन्न हुआ है, ये भी किसने जीता है? चाइना ने। मतलब थॉमस कप और उबेर कप, अ, दोनों का आयोजन चाइना में किया गया और दोनों चाइना ने ही जीत लिए हैं। Okay, next question, cricket tournament Ranji trophy 2024 का खिताब किसने जीता? तो रणजी ट्रॉफी 2024 का खिताब जीत लिया है मुंबई ने। और मुंबई ने किसको हराया? विदर्भ की टीम को हराया है और एक सौ उनहत्तर रन से हराया है, ठीक है। और बयालीसवीं बार ये ट्रॉफी अपने नाम कर ली है, याद रखना। राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप संतोष ट्रॉफी 2024 की विजेता टीम का नाम बताइए। संतोष ट्रॉफी की यदि हम बात करें, ये क्या है? राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप है। और इसकी जो विजेता टीम है ना, वो है सर्विसेज की टीम। और सर्विसेज की टीम ने किसको हराया है? गोवा की टीम को हराया है। अभी संतोष ट्रॉफी का ये सतहत्तरवां संस्करण खेला गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व एथलेटिक्स पैरा चैंपियनशिप 2024 महिला टी ट्वेंटी चार सौ मीटर दौड़ में किस भारतीय ने वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ गोल्ड मेडल जीत लिया है? तो ये किसने जीत लिया है? दीप्ति जीवन जी ने जीत लिया है, ठीक है। इनने वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ में गोल्ड मेडल जीता है। तो याद रखना दोस्तों, जो दीप्ति जीवन जी है ना, इनने 400 मीटर की दौड़ को जो है पचपन दशमलव जीरो सात सेकंड में पूरी करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया और गोल्ड मेडल जीत लिया है। नेक्स्ट है, पांचवी बार विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप पुरुष कैटेगरी किस खिलाड़ी ने जीता है? तो दोस्तों ये जीत लिया है मैग्नसन कार्लसन ने, ठीक है। और दोस्तों ये जो चैंपियनशिप है इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? उज्बेकिस्तान के समरकंद में इसका आयोजन किया गया, ठीक है। जीता है मैग्नसन कार्लसन ने। तो ये कहाँ के शतरंज खिलाड़ी हैं? ये नॉर्वे के शतरंज खिलाड़ी हैं, ओके। और हम बात करें इसी कैटेगरी में विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप महिला कैटेगरी किस खिलाड़ी ने जीता है? तो दोस्तों महिला कैटेगरी का जीता है अनास्तासिया बोडनारुक ने, ठीक है। और ये कहाँ की हैं? तो ये रूस की शतरंज खिलाड़ी हैं। और इसी क्रम में विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप महिला कैटेगरी में भारतीय खिलाड़ी कोनरू हम्पी ने कौन सा मेडल जीता? अपने देश की महिला शतरंज खिलाड़ी थी कोनुरा कोनरू हम्पी और इनने इस चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीता है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस भारतीय ग्रैंड मास्टर ने नॉर्वे शतरंज टूर्नामेंट में क्लासिकल गेम में पहली बार दुनिया के नंबर वन मैग्नसन कार्लसन को हराया है? देखिए मैग्नसन कार्लसन दुनिया के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी हैं और इनको भारतीय शतरंज खिलाड़ी जो हैं इनने हरा दिया है। इनका नाम क्या है? आर प्रज्ञानंद इनका नाम है, ठीक है, याद रखना। बी डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, विश्व अंडर ट्वेंटी जूनियर शतरंज चैंपियनशिप 2024 का पुरस्कार किसने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों दिव्या देशमुख ने, ठीक है। और इस प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ पर किया गया? गुजरात के गांधीनगर में इस प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। नेक्स्ट, मई 2024 माह का ICC player of the month पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो मई मंथ का आईसीसी प्लेयर ऑफ द पुरस्कार दिया गया है, देखिए पुरुष कैटेगरी का दिया गया है गुडाकेश मोती को, और ये कहाँ के हैं? वेस्ट इंडीज़ के हैं। और महिला कैटेगरी का दिया गया है चमारी अथापट्टू को, ये कहाँ की हैं? तो ये श्रीलंका की हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, नीरज चोपड़ा ने पावो नूरमी गेम्स 2024 में कौन सा मेडल जीत लिया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इनने गोल्ड मेडल जीत लिया है। हम डिटेल की बात करें, नीरज चोपड़ा ने फिनलैंड में आयोजित विश्व athletics continental gold tour event में पावो नूरमी गेम्स में भाला फेंक प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है। इनने पिचासी दशमलव नौ सात मीटर दूरी पर भाला फेंक कर ये उपलब्धि हासिल करी है। ठीक है, तो याद रखना टॉप पर कौन है? भारत के खिलाड़ी नीरज चोपड़ा। नेक्स्ट है, इटालियन ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों इगा स्वियातेक ने। ठीक है, और ये कौन है? ये पोलैंड की टेनिस खिलाड़ी हैं। इटालियन ओपन 2024 की बात करें, आयोजन किया गया इटली की राजधानी रोम में और महिला एकल का खिताब इगा स्वियातेक ने जीता, पोलैंड की हैं। पुरुष एकल का खिताब जीता है अलेक्जेंडर ज़्वेरेव ने। कहाँ के ये? तो ये जर्मनी के हैं। नेक्स्ट है, आईटीटीएफ टेबल टेनिस विश्व रैंकिंग 2024 में भारत की शीर्ष महिला खिलाड़ी कौन बन गई हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों Sreeja Akula, A option correct हो जाएगा। हाल ही में कुवैत सिटी में संपन्न एशियन शॉटगन चैंपियनशिप 2024 में भारत कुल आठ पदक जीतकर पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा है? तो एशियन शॉटगन चैंपियनशिप की बात करें, इसमें भारत ने आठ पदक जीते हैं और आठ पदकों के साथ भारत तीसरे स्थान पर रहा है। तो याद रखना, इस चैंपियनशिप का आयोजन किया गया कुवैत सिटी में, ग्यारहवां संस्करण खेला गया। भारत ने टोटल आठ पदक जीते हैं और भारत तीसरे स्थान पर रहा है। पहले स्थान पर चाइना रहा है, चाइना ने नौ पदक जीते हैं। दूसरे स्थान पर ताइवान रहा है, ताइवान ने टोटल कितने पदक जीते हैं? दो। ठीक है, दो पदक जीते हैं, लेकिन याद रखना इसने दोनों गोल्ड मेडल जीते हैं, इसलिए ये दूसरे स्थान पर है। भारत ने आठ पदक जीते हैं, लेकिन फिर भी फिर भी ये कौन से स्थान पर है? तो भारत आठ पदकों के साथ तीसरे स्थान पर है। ठीक है, क्योंकि भारत ने एक गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट है, हाल ही में संपन्न पुरुष वर्ग की तेरहवीं राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीत लिया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों लद्दाख ने। देखिए, राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप, इसका आयोजन किया गया हिमाचल प्रदेश के काजा में। पुरुष वर्ग का तेरहवां संस्करण खेला गया है, जीता है लद्दाख ने। महिला वर्ग का ग्यारहवां संस्करण खेला गया है, ठीक है, और महिला वर्ग का किसने जीता है? तो आईटीबीपी की टीम ने जीता है। नेक्स्ट है, चौदहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये खिताब जीत लिया है हरियाणा ने। ठीक है, और इस चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो मेजर ध्यानचंद हॉकी स्टेडियम में इसका आयोजन किया गया, महाराष्ट्र का स्टेडियम है। और कौन सा संस्करण खेला गया है? तो ये लिखा चौदहवां संस्करण खेला गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 की पदक तालिका में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स महत्वपूर्ण है, इसमें महाराष्ट्र जो है ये टॉप पर रहा है। आइए डिटेल से हम समझ लेते हैं। तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स ये क्या है? तो ये प्रतियोगिता भारत में स्कूल और कॉलेज के छात्रों के लिए एक राष्ट्रीय स्तर की खेल प्रतियोगिता है। इसका आयोजन किया गया तमिलनाडु के चार शहरों में, चेन्नई, त्रिची, मदुरई और कोयम्बटूर। उद्घाटन किया पीएम मोदी जी ने। शुभंकर बनाया गया वीरा मंगाई वेलु नचियार के लिए। छठवां संस्करण खेला गया। सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं महाराष्ट्र ने, ठीक है, एक सौ अंठावन पदक। और इसका आयोजन किस मंत्रालय के द्वारा किया जाता है? तो युवा मामलों और खेल मंत्रालय के द्वारा इसका आयोजन किया जाता है। बताइए, छप्पनवीं राष्ट्रीय खो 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 चैंपियनशिप 2023-24 के महिला और पुरुष दोनों वर्ग में कौन सा राज्य टॉप पर रहा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसमें भी महिला और पुरुष दोनों वर्ग में महाराष्ट्र राज्य टॉप पर रहा है। ठीक है, याद रखना, महाराष्ट्र की टीम ने पुरुष और महिला दोनों वर्ग के खिताब जीते हैं और विजेता विजेता टीम को तीन लाख रुपए की पुरस्कार राशि और एक ट्रॉफी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय महिला कैरम चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीता? तो कैरम चैंपियनशिप 2024 का खिताब जीता है रश्मि कुमारी ने। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, किस देश ने छठवीं एशियाई कैरम चैंपियनशिप 2024 में पुरुष और महिला दोनों युगल खिताब जीत लिए हैं? किस देश ने जीते हैं? अपने देश भारत ने। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए डिटेल की बात कर लेते हैं तो मालदीव में आयोजित हुई है छठवीं एशियाई कैरम चैंपियनशिप 2024 और इसमें भारतीय खिलाड़ियों ने पुरुष और महिला दोनों युगल खिताब जीते हैं। ठीक है, देखिए जो पुरुष युगल खिताब है ये किस किस ने जीता है आप लोग फोटो में देखिए, तो श्रीनिवास और मोहम्मद गुफरान ने जीता है। ठीक है, दोनों भारत के। महिला युगल का खिताब किसने जीता है आप लोग फोटो में देखिए, आकांक्षा कदम और साइनी सेबेस्टियन ने जीता है, दोनों ये भारत की हैं। ठीक है, तो अपन ने महिला और पुरुष दोनों युगल खिताब जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? ऑस्ट्रेलियन ओपन पूछा जाता है। ठीक है, तो इसमें मेंस सिंगल का जो टाइटल है ये इटली के यानिक सिनर ने जीत लिया है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात करें तो आयोजन ऑस्ट्रेलिया के दो शहरों में हुआ है, मेलबर्न और विक्टोरिया। एक सौ बारहवां संस्करण खेला गया। इसमें हम बात करें कि पुरुष एकल का खिताब तो इटली की यानिक सिनर ने जीता। महिला एकल का खिताब बेलारूस की एरिना सबेलेंका ने जीता है। पुरुष डबल्स भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। पुरुष डबल्स क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि इसमें एक ऑस्ट्रेलिया के मैथ्यू हैं और दूसरे भा, भारत के हैं रोहन बोपन्ना, ठीक है। तो रोहन बोपन्ना का नाम याद रखना। महिला डबल्स का खिताब जीता है ताइवान की सु सु बेई और बेल्जियम की एलिस मर्टेंस, मतलब ये उतना महत्वपूर्ण नहीं है। ओके, नेक्स्ट है राष्ट्रीय दृष्टिबाधित टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट 2023-24, इसको हम कहते हैं नागेश ट्रॉफी। तो नागेश ट्रॉफी का खिताब किसने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों नागेश ट्रॉफी का खिताब कर्नाटक ने जीता है, ठीक है। और किसको हराया है? तो सीएबी आंध्र प्रदेश को हराया है। और इस नागेश ट्रॉफी का अभी कौन सा संस्करण खेला गया? तो छठवां संस्करण खेला गया। ओके, बताइए हॉकी इंडिया के द्वारा वर्ष 2023 के लिए सर्वश्रेष्ठ महिला और पुरुष खिलाड़ी के के रूप में किसे सम्मानित किया गया है? तो सर्वश्रेष्ठ महिला और पुरुष खिलाड़ी के रूप में सम्मानित किया गया है महिला कैटेगरी में सलीमा टेटे और पुरुष कैटेगरी में हार्दिक सिंह के लिए, ठीक है। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ए और बी दोनों के लिए। देखिए हॉकी इंडिया ने अभी एक समारोह के दौरान छठे हॉकी इंडिया पुरस्कारों की घोषणा करी है और इसमें 2023 का सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी बनाया गया हार्दिक सिंह के लिए, 2023 का सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी बनाया गया सलीमा टेटे के लिए, hockey India life time achievement award दिया गया अशोक कुमार के लिए, 2023 का सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर किसको चुना गया? पीआर श्रीजेश के लिए। तो ये चार पुरस्कार इनको आप ज़रूर याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पिचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों पी श्याम निखिल। ये किस राज्य से हैं? तो ये तमिलनाडु राज्य से हैं। इसी क्रम में चौरासीवीं ग्रैंड मास्टर कौन बनी है? तो भारत की चौरासीवीं ग्रैंड मास्टर बनी है आर वैशाली। ये भी कहाँ की हैं? तमिलनाडु की हैं। देखिए आर वैशाली जो हैं ये ग्रैंड मास्टर का खिताब हासिल करने वाली भारत की चौरासीवीं और महिलाओं के क्रम में बात करें तो महिलाओं के क्रम में भारत की तीसरी महिला ग्रैंड मास्टर बनी है। ग्रैंड मास्टर होता क्या है? तो ये विश्व शतरंज संगठन फीडे के द्वारा दिया जाने वाला शतरंज खिलाड़ियों को दी जाने वाली एक सर्वोच्च उपाधि होती है, ठीक है। तो अभी मैंने बताया कि पचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं पी श्याम निखिल, चौरासीवीं बनी है आर वैशाली, इससे पहले तिरासीवें बने थे आदित्य एस सामंत, बयासीवें बने थे बुप्पला प्रणीत। अच्छा, Static Gk में पूछा जाता है कि भारत के पहले ग्रैंड मास्टर कौन थे, तो आप कहेंगे विश्वनाथ आनंद थे और ये 1988 में बने थे। भारत की पहली महिला शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन थी, तो आप कहेंगे विजय लक्ष्मी थी और ये वर्ष 2000 में बनी थी।
नेक्स्ट है, फीडे कैंडिडेट टूर्नामेंट 2024 जीतने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय पुरुष खिलाड़ी कौन बने हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों डी गुकेश। कौन बने हैं? डी गुकेश। तो याद रखना भारत के सत्रह वर्ष के हैं डी गुकेश और ये फीडे कैंडिडेट टूर्नामेंट जीतने वाले सबसे कम उम्र के पुरुष शतरंज खिलाड़ी बन गए हैं। ठीक है, याद रखना डी गुकेश विश्वनाथ आनंद के बाद फीडे कैंडिडेट टूर्नामेंट जीतने वाले दूसरे भारतीय बने हैं। मतलब ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और ये जो टूर्नामेंट है इसका आयोजन किया गया कनाडा के टोरंटो में, जीता है भारत के डी गुकेश ने और महिला खिलाड़ी विजेता रही हैं चाइना की। इनका नाम क्या है? तान झोंगी। क्या? तान झोंगी इनका नाम है। नेक्स्ट है, फीडे चेस वर्ल्ड कप 2023 के विजेता का नाम क्या है? तो ये जीता था नॉर्वे के मैग्नसन कार्लसन ने और इसमें उप विजेता रहा था अपना छोटा भाई कौन? आर प्रज्ञानंद। ठीक है, कहाँ के हैं आर प्रज्ञानंद? तो ये चेन्नई के हैं। नेक्स्ट है, सुपर बीट रैपिड और ब्लिट्स शतरंज टूर्नामेंट 2024 किसने जीता? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये भी मैग्नसन कार्लसन ने जीता। ठीक है, और इसमें भारत के जो आर प्रज्ञानंद है ना, ये चौथे स्थान पर रहे थे। कौन से स्थान पर? चौथे स्थान पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ यानी कि फीडे की रैंकिंग के अनुसार दुनिया के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? तो दोस्तों दुनिया के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी मैग्नसन कार्लसन बने हैं। ठीक है, मैंने बताया है कि नॉर्वे के शतरंज खिलाड़ी हैं। और हम बात करें कि जो फीडे की रैंकिंग आई है इसके अनुसार भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन है? भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी बनकर उभरे हैं अर्जुन एरिगैसी। ठीक है, तो इनका भी नाम याद रखना। नेक्स्ट है, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो इसमें भारत ने टोटल नौ पदक जीते हैं। ठीक है, और बीसवीं एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारतीय कुश्ती कुश्ती टीम ने टोटल नौ पदक जीते हैं। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? तो किर्गिस्तान के बिश्केक शहर में इसका आयोजन किया गया। निशानेबाजी प्रतियोगिता आईएसएसएफ वर्ल्ड कप 2024 में किस देश ने पदक तालिका में पहला स्थान हासिल किया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें अपने देश ने पहला स्थान हासिल किया है। ठीक है, तो दोस्तों जो निशानेबाजी प्रतियोगिता है आईएसएसएफ वर्ल्ड कप, इसका आयोजन किया गया काहिरा में। भारत ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं और मेडल टैली में भारत पहले स्थान पर है। ठीक है, ग्रेट ब्रिटेन दूसरे स्थान पर है, जर्मनी तीसरे स्थान पर है। भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? दो स्वर्ण पदक जीते हैं। ठीक है, तो स्वर्ण पदक विजेताओं को हम देख लेते हैं। एक है दिव्यांश हैं पवार, इन ठीक है, और दूसरे दूसरे कौन है? तो डुअल कैटेगरी में रिदमा सांगवान और उज्जवल मलिक, ठीक है, इन दोनों की जोड़ी ने दूसरा गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट है, पहले मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम्स 2024 में किस राज्य ने सबसे ज़्यादा पदक जीते? बीच गेम्स 2024, इसमें मध्य प्रदेश ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं। ठीक है, बीच गेम्स की बात करें तो पहली बार हुए हैं ये, मतलब कौन सा संस्करण है? पहला। और जब किसी गेम्स का पहला संस्करण होता है, पहली बार वो शुरू किए जाते हैं तो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, याद रखना, आयोजन किया गया द्वीप के घोघला बीच में और बीच गेम्स में उन आठ खेलों का आयोजन किया गया जो हमारे देश में कम प्रचलित हैं। ठीक है, इसमें मुख्यतः वॉलीबॉल है, बीच बॉक्सिंग है, बीच सॉकर है, बीच कबड्डी है, रस्सी कस्सी है, समुद्र तैराकी है और इसके साथ में है मलखम्ब। और देखिए मलखम्ब क्या है, तो ये मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है, मतलब मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश में ये खेल बहुत ज़्यादा खेला जाता है, इसलिए मध्य प्रदेश ने सबसे ज़्यादा पदक जीत लिए हैं। कितने? अठारह पदक जीत लिए हैं मध्य प्रदेश ने। और मध्य प्रदेश मेडल टैली में पहले स्थान पर है, महाराष्ट्र ने चौदह पदक जीते हैं और महाराष्ट्र मेडल टैली में दूसरे स्थान पर है। नेक्स्ट वन की बात करें, फ्रेंच ओपन 2024 में पुरुष युगल बैडमिंटन का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर हो जाएगा अपने देश के सात्विक साईराज रंगी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने। तो याद रखना, फ्रेंच ओपन पुरुष एकल का खिताब जीता चाइना चाइना के सिउ क्वी ने और पुरुष युगल का खिताब जीता है भारत की जोड़ी ने, सात्विक साईराज रंगी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने। महिला एकल का खिताब दक्षिण कोरिया की एन से यंग, महिला डबल का खिताब चेन किंग चेन और जिया ए फेन ने जीता, चाइना की हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में संपन्न फुटबॉल प्रतियोगिता कलिंग सुपर कप 2024 का खिताब किसने जीता? कलिंग सुपर कप 2024 का खिताब जो है ये ईस्ट बंगाल ने जीता है। ठीक है, आयोजन किया गया था इसका उड़ीसा के भुवनेश्वर ने जीता है ईस्ट बंगाल ने। और उपविजेता कौन रहा है? उड़ीसा एफसी जो है ये उपविजेता रहा है। नेक्स्ट, मार्च 2024 में संपन्न पाकिस्तान सुपर लीग 2024 का खिताब किसने जीता? पाकिस्तान सुपर लीग 2024 का खिताब जीता है इस्लामाबाद यूनाइटेड ने। ठीक है, हराया है मुल्तान सुल्तान टीम के लिए। मार्च 2024 को संपन्न बांग्लादेश प्रीमियर लीग 2024 का खिताब किसने जीता? तो ये जीत लिया है फॉर्च्यून वारिसाल ने। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आयोजन कहाँ पर किया गया? बांग्लादेश में दसवां संस्करण खेला गया और फॉर्च्यून बारिसाल ने जीता है। उपविजेता रहा है कोमिला विक्टोरियंस।
नेक्स्ट, फरवरी 2024 में संपन्न इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी 2024 का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये जीता है एम आई अमीरात ने। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फरवरी 2024 को संपन्न दक्षिण अफ्रीका टी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस चौबीस का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर हो जाएगा सनराइजर ईस्टर्न कैप ने। नेक्स्ट है जनवरी 2024 को संपन्न बिग बैश लीग 2023-24 का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर हो जाएगा ब्रिस्बेन हीट ने। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों जोनाटन क्रिस्टी ने ये खिताब जीत लिया है। तो एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप की बात करें, पुरुष एकल का खिताब जीता इंडोनेशिया के जोनाटन क्रिस्टी ने, महिला एकल का खिताब चाइना की वांग झी ई ने जीता, पुरुष युगल का खिताब जीता है लियांग वेई केंग और वांग चांग, ये दो जोड़ी कहाँ की है? चाइना की है। नेक्स्ट है फॉर्मूला वन जापानी ग्रैंड प्रिक्स 2024 का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर हो जाएगा मैक्स वर्स्टापेन ने। और ये कौन है मैक्स वर्स्टापेन? तो ये Red Bull car racing driver driver हैं। इसी क्रम में formula one Australian grand prix 2024 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है कार्लोस सेंज ने। ठीक है, तो ये याद रखना स्पेनिश रेसिंग कार ड्राइवर हैं और फेरारी कार के ड्राइवर हैं। बताइए चीनी ग्रैंड प्रिक्स 2024 का खिताब किसने जीता है? तो ये भी मैक्स वर्स्टापेन ने जीत लिया है। ठीक है, नेक्स्ट है हाल ही में संपन्न विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है क्रेन विल्सन ने। ठीक है, क्रेन विल्सन की बात करें कहाँ के हैं ये? तो ये इंग्लैंड के हैं। नेक्स्ट है पुरुष A F C under twenty three एशियाई कप 2024 का खिताब किस देश ने जीता? करेक्ट आंसर दो हो जाएगा दोस्तों, ये जापान ने जीता है। ठीक है, पुरुष A F C under twenty three की बात करें तो इसका आयोजन हर दो साल में किया जाता है और इस साल किया गया था इसका आयोजन कतर के दोहा में। छठवां संस्करण खेला गया, जीता है जापान ने, उपविजेता रहा है उज्बेकिस्तान। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 से किस खिलाड़ी को सम्मानित किया गया? ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, ये पूछा जाएगा एग्जाम में। तो ये जो खिताब है दोस्तों मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, ये जीता है चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रंकी रेड्डी दोनों ने। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो याद रखना दोस्तों, मेजर ध्यानचंद्र क्या है? ये भारत का सर्वोच्च खेल सम्मान है और इसको पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाता था, लेकिन 2021 में मोदी जी ने इसका नाम बदल कर कर दिया है मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न अवार्ड। ठीक है, और इसमें 25 लाख रुपए की नगद राशि दी जाती है। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुई थी। पहली बार ये पुरस्कार दिया गया था विश्वनाथ आनंद को, कब? उन्नीस सौ बानवे में।
बताइए किन खिलाड़ियों को Dhyanchand life time achievement award 2023 से सम्मानित किया गया? Dhyanchand life time achievement award 2023 ये दिया गया है दोस्तों तीन जनों को, ठीक है। एक तो मंजूषा कंवर हैं, बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं ये, और कविता सेल्वराज हैं कबड्डी की खिलाड़ी, विनीता कुमार शर्मा हैं, ठीक है। इन तीन जनों को दिया गया, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले याद रखना अर्जुन पुरस्कार किसको दिया जाता है? सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को दिया जाता है, ठीक है। ये पुरस्कार भले ही 2023 के हैं, लेकिन जनवरी 2024 में ये पुरस्कार प्रदान किए गए हैं, ठीक है। कितने जनों को दिए गए हैं? तो अर्जुन पुरस्कार दिए गए हैं 26 जनों को। 26 जनों की सूची बना दिए हैं, कौन से खेल से वो संबंधित हैं, आप लोग चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं। इसी क्रम में हम बात करें Dronacharya award for outstanding coach 2023 regular category कितने कोचों को दिया गया, कितने कोचों के लिए दिया गया? तो देखिए द्रोणाचार्य अवार्ड याद रखना, द्रोणाचार्य कौन थे? गुरु थे। तो ये अवार्ड हमेशा गुरुओं के लिए दिया जाता है, कोचों के लिए दिया जाता है। ऐसे कोच जिनने मजबूत खिलाड़ी खड़े किए हैं, सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी खड़े किए हैं, ठीक है। तो द्रोणाचार्य अवार्ड ये रेगुलर कैटेगरी और लाइफ टाइम कैटेगरी दो कैटेगरी में दिया जाता है। तो अभी हम बात कर रहे हैं रेगुलर कैटेगरी में कितने कोचों को दिया गया। रेगुलर कैटेगरी में पाँच कोचों को दिया गया है, ठीक है। तो पाँच कोच कौन-कौन हैं? तो एक तो कुश्ती के हैं ललित कुमार, दूसरे शतरंज के हैं, इनका नाम है आर बी रमेश, तीसरे पैरा एथलेटिक्स हैं महावीर प्रसाद सैनी, हॉकी के हैं शिवेंद्र सिंह, मलखम्ब के हैं गणेश प्रभाकर देवरी खकर, ठीक है, देवरी खकर। तो इन पांच कोचों के नाम याद रखना। और इसी क्रम में एक लाइफ टाइम कैटेगरी में भी कोचों के लिए अवार्ड दिया जाता है, द्रोणाचार्य अवार्ड, ठीक है। तो लाइफ टाइम कैटेगरी में तीन जनों को दिया गया। एक तो गोल्फ के कोच हैं जसकीरत सिंह ग्रेवल, कबड्डी के हैं भास्करन ई, टेबल टेनिस के हैं जयंत कुमार पुसीलाल, ठीक है। तो इन तीन जनों को दिया गया है कैसे, लाइफ टाइम कैटेगरी में। नेक्स्ट वन की हम बात करें तो आईसीसी पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का खिताब किसने जीत लिया? पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप थोड़ा सा हम चूक गए थे, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया था और अपन हार गए थे, ठीक है, अपन हार गए थे तो अपन कितने विकेट से हार गए थे? छः विकेट से अपन हार गए थे, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन महत्वपूर्ण है इसलिए डिटेल की भी बात कर लेते हैं। आयोजन भारत में ही किया गया था, तेरहवां संस्करण खेला गया था, विलेज और टोंग को शुभंकर बनाया गया। एथम सॉन्ग था दिल जश्न बोले, सॉन्ग के कंपोजर थे प्रीतम और जीता ऑस्ट्रेलिया ने है, छठवीं बार जीता है।
और कप्तानी करी पैट कमिंस ने ऑस्ट्रेलिया की। अपन थोड़ा सा चूक गए, अपनी कप्तानी करी रोहित शर्मा ने। Player of the tournament Virat Kohli को दिया गया। प्लेयर ऑफ द मैच दिया गया फाइनल का ट्रेविस हेड को। और गोल्डन बैट अवार्ड देखिए सबसे ज़्यादा जो रन हैं ये कोहली के बल्ले से निकले थे सात सौ पैंसठ रन, ठीक है। Golden ball award Mohammed Shami को, मतलब ये भी सबसे ज़्यादा विकेट भी किसने चटकाए थे? भारत के मोहम्मद शमी ने, लेकिन फिर भी अपन थोड़े से रह गए थे, ठीक है। आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम कौन सी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये भी ऑस्ट्रेलिया ने जीता था, ठीक है। और किसको हराया था? अपन को ही हराया था एक सौ नौ रन से। नेक्स्ट, किस भारतीय खिलाड़ी को ICC T twenty international player of the year 2023 चुना गया? तो ये अवार्ड दिया गया सूर्य कुमार यादव को, ठीक है। और सूर्य कुमार यादव को आईसीसी के द्वारा लगातार दूसरी बार ये अवार्ड दिया गया, ठीक है। पहले दिया गया था 2022 वाला और अभी दिया गया है 2023 वाला। और डिटेल की बात करें तो देखिए आईसीसी क्रिकेट पुरस्कार 2023-24 प्रदान किए गए हैं, 24 जनवरी को प्रदान किए गए हैं, ठीक है। और ये पुरस्कार कई कैटेगरी में दिए गए हैं, तो एक एक करके आप सभी को पढ़ लेना, ठीक है। मैंने यहाँ पर लिस्ट लगा दी है और याद रखना, पढ़ ही लेना, क्योंकि सारे के सारे जो अवार्ड हैं ना ये महत्वपूर्ण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता? फीफा महिला वर्ल्ड कप की बात करें, ये खिताब जीता था स्पेन ने, ठीक है। किसको हराया था? इंग्लैंड को एक ज़ीरो से, ठीक है। और स्पेन ने पहली बार ये वर्ल्ड कप अपने नाम किया, तो याद रखना फीफा महिला वर्ल्ड कप और आयोजन ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में किया गया। नौवां संस्करण खेला गया, जीता स्पेन ने है इंग्लैंड को हराकर, ठीक है। इसको हराकर इंग्लैंड को। इसका शुभंकर तजुनी को बनाया गया। फुटबॉल का नाम क्या था? जो फुटबॉल थी उसका नाम था Ocean. Golden ball award Aitana Bonmati को, गोल्डन बूट अवार्ड किसको? हिनाता मियाजावा के लिए दिया गया था। पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता? पुरुष हॉकी विश्व कप की हम बात कर लेते हैं, ये जीता जर्मनी ने, ठीक है। और याद रखना फाइनल मुकाबला भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में हुआ जर्मनी और बेल्जियम के बीच। तो जर्मनी ने बेल्जियम को पेनल्टी शूट आउट में हरा कर ये वर्ल्ड कप अपने नाम कर लिया। जीता जर्मनी ने है और विजेता रहा है बेल्जियम। तीसरा स्थान रहा है नीदरलैंड का। आयोजन उड़ीसा में। और कौन सा संस्करण खेला गया? पंद्रहवां संस्करण खेला गया। बताइए किस फुटबॉलर ने फुटबॉल का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार बैलन डी'ओर 2023 जीता है? तो याद रखना बैलन डी'ओर पुरस्कार फुटबॉल का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार होता है और ये पुरस्कार जीत लिया है अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी ने, ठीक है।
याद रखना, मेसी से एक और बात याद रखना कि मेसी सबसे ज़्यादा बार ये पुरस्कार जीतने वाले खिलाड़ी बन गए, ठीक है। कौन सी बार जीता इनने? तो आठवीं बार ये पुरस्कार जीता। अच्छा, महिला कैटेगरी का जो बैलन डी'ओर पुरस्कार है ये अलग होता है। महिला बैलन डी'ओर 2023 ये किसने जीता है? तो ये एताना बोनमाती ने जीता है। ये कहाँ की हैं? तो ये स्पेन की महिला फुटबॉलर हैं। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की बात कर लेते हैं तो पदक तालिका में कौन टॉप पर रहा है? खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में पदक तालिका में पंजाब यूनिवर्सिटी रही है टॉप पर, ठीक है। पंजाब यूनिवर्सिटी ने टोटल 69 मेडल्स जीते। गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी जो है ये रही है सेकंड पोजीशन पर, इसने 68 मेडल जीते हैं। और जैन यूनिवर्सिटी जो है कर्नाटक की, ये तीसरे स्थान पर रही है, इसने कितने पदक जीते हैं? तो इसने 32 पदक जीते हैं। पहला महिला कबड्डी लीग का खिताब किसने जीता? तो पहला महिला कबड्डी लीग 2023 का खिताब जो है ये जीता है उमा कोलकाता ने। किसने? उमा कोलकाता ने। और किसको हराया? पंजाब पैंथर्स को हराया, ठीक है। चूँकि ये पहला संस्करण है महिला कबड्डी लीग का, इसलिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। आयोजन दुबई में किया गया। कहाँ पर? आयोजन दुबई में किया गया। खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 की पदक तालिका में किस राज्य ने पहला स्थान हासिल किया? खेलो इंडिया पैरा गेम्स की बात करें तो इसमें हरियाणा ने मेडल टैली में पहला स्थान हासिल किया है, ठीक है। आयोजन किया गया नई दिल्ली में, पहला संस्करण है, ठीक है। और मेडल टैली में हरियाणा ने टोटल 105 मेडल जीतकर पहला स्थान, यूपी का दूसरा, तमिलनाडु का तीसरा, गुजरात का कौन सा है? तो गुजरात का चौथा है, ठीक है। 19वें एशियाई गेम्स 2023 की पदक तालिका में भारत ने कौन सा स्थान हासिल किया? तो 19वें एशियाई खेल, इसमें भारत चौथे स्थान पर रहा है। कौन से स्थान पर? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत चौथे स्थान पर रहा है। डिटेल की बात करें तो 19वें एशियाई खेल एक्चुअल में 2022 में होने थे, लेकिन आयोजन 2023 में हुआ। आयोजन किया गया चाइना के हांगझोउ में और 19वां संस्करण खेला गया है। इसका मोटो क्या था? आदर्श वाक्य सदैव आगे, ठीक है, एवर ऑनवर्ड। पहला स्थान चाइना का, दूसरा जापान का, तीसरा साउथ कोरिया का और चौथा अपने देश भारत का। इसी क्रम में चौथे पैरा एशियाई खेलों 2022, ये भी 2022 के हैं, याद रखना, चौथे पैरा एशियाई खेल 2022 लेकिन 2023 में हुए थे, ठीक है। तो बताइए इन गेम्स में किस देश ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं? तो इसमें सबसे ज़्यादा पदक किसने जीते हैं? चाइना ने जीते हैं, ठीक है।
तो इसमें क्या होता है, इसमें दिव्यांग एथलीट हिस्सा लेते हैं। आयोजन किया गया चाइना के हांगझोउ में, चौथा संस्करण है। और इसका आदर्श वाक्य क्या है? दिल मिलते हैं सपने चमकते हैं। सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं चाइना ने 521, फिर ईरान ने, ठीक है, दूसरे स्थान पर है, जापान तीसरे पर है और जो साउथ कोरिया है ये चौथे पर है। देखिए इसमें अपन थोड़े से और खिसक गए हैं, कौन से स्थान पर आ गए हैं? तो अपन पांचवें स्थान पर आ गए हैं, जबकि यहाँ पर हमने 111 मेडल जीते हैं। ठीक है, ये कौन है? तो ये पैरा एशियन गेम है। ठीक है, और यहाँ पर जो हमने इससे पहले वाला क्वेश्चन पढ़ा था वो केवल एशियन गेम थे। ठीक है, और एशियन गेम में हमने 107 पदक जीते थे, लेकिन हम चौथे स्थान पर थे। और पैरा एशियन में हमने कितने पदक जीते? 111, लेकिन पैरा एशियन में अपन कौन सी पोजीशन पर आ गए हैं? तो पांचवी पोजीशन पर आ गए हैं। ठीक है, याद रखना वहाँ पर हमने गोल्ड वगैरह कम जीते होंगे। ठीक है, एक और क्वेश्चन है महत्वपूर्ण वाला, तो सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल 2023 की पदक तालिका में प्रथम स्थान पर कौन रहा है? तो सैंतीसवें नेशनल गेम्स की हम बात करें, इसमें पदक तालिका में जो महाराष्ट्र है ना, ये रहा है टॉप पर। और डिटेल की बात करें तो देखिए आयोजन हुआ जो है गोवा में, सैंतीसवां संस्करण खेला गया है। शुभंकर बनाया गया मोगा के लिए। मोगा क्या है? एक भारतीय बाइसन है, यानी कि गो जातीय जीव है मोगा। ठीक है, आदर्श वाक्य क्या था? गोवा सेट हो जाओ, यानी कि get set Goa. Anthem song कौन सा था? तो खेल ऐसा खेल जैसे कोई खेला ना हो, और इसके सिंगर थे समर्पित गोलानी। और दोस्तों इसमें राजा भलेंद्र सिंह ट्रॉफी दी गई है महाराष्ट्र को, और राजा भलेंद्र सिंह ट्रॉफी उसको दी जाती है जिसने सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जीते हों। ठीक है, तो महाराष्ट्र ने सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जीते हैं। और सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट का अवार्ड दिया गया है श्रीहरि नटराज को, ये भारतीय तैराक हैं। सर्वश्रेष्ठ महिला एथलीट का अवार्ड दो जनों को दिया गया, उड़ीसा की प्रणति नायक और महाराष्ट्र की संयुक्ता प्रसेन काले, याद रखना। अच्छा, मेडल टैली की और बात कर लेते हैं। महाराष्ट्र ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं 228, फिर दूसरे स्थान पर सर्वश्रेष्ठ है, तीसरे पर हरियाणा, फिर मध्य प्रदेश, और जो मेज़बान देश है ना गोवा, तो गोवा नौवें स्थान पर है। कई कई बार मेज़बान देश भी, मेज़बान राज्य भी पूछ लिया जाता है, तो मेज़बान राज्य गोवा है और गोवा नौवें स्थान पर है। ठीक है, तो ये नेशनल गेम्स भी हमने निपटा निपटा लिए। मतलब लगभग जितने भी स्पोर्ट अवार्ड हैं, खेल पुरस्कार हैं, हमने सभी को पढ़ लिया। आपको कैसा लगा वीडियो, पढ़ाने की तरीका और कंटेंट की क्वालिटी कैसी लगी, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। और यदि आपको सारा कंटेंट अच्छा लगा है, इसी प्रकार का बेस्ट कंटेंट आप पाना चाहते हैं तो eBook में सारा कंटेंट आपको मिल जाएगा, और eBook का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, Static Gk का भी और साइंस का भी, सभी को परचेस करके अपनी स्टडी को मजबूत बना लो।
ओके, एक क्वेश्चन का आंसर बता दो कि पुरुषों की बैडमिंटन प्रतियोगिता है थॉमस कप, तो थॉमस कप 2024 का खिताब किसने जीत लिया? Thank you दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना ताकि इस प्रकार का जब भी मैं नया वीडियो डालूं तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। Thank you, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।